ये falooda हमने घर में ही बनाया है और बहुत ही बढ़िया बना है और उसकी जो सेव होती है वो भी घर में ही बनाएंगे। और आज इस falooda को हम एक नहीं बल्कि दो तरीके से बनाएंगे जो कि बहुत ही टेस्टी और बाज़ार से कहीं ज़्यादा सस्ते बनेंगे। मार्केट में सेव मशीन से बनाई जाती है, इसे हम बगैर मशीन के कैसे बनाएंगे ये भी इस वीडियो में बताऊंगी। तो स्टेप बाय स्टेप वीडियो को ध्यान से देखिएगा।
तो चलिए इसकी रेसिपी को चुटकी में बनाते हैं।
तो falooda sev बनाने के लिए सबसे पहले हम rabadi बना लेते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने लिया है डेढ़ लीटर दूध। अब जब भी आपको rabadi बनाना हो ना तो यहाँ पर आप फुल फैट मिल्क का इस्तेमाल करिए, यानी कि बफलो मिल्क का इस्तेमाल कीजिए, जिसमें कि बहुत सारा क्रीम होता है। आप चाहें तो बाज़ार के जो टेट्रा पैक आते हैं ना अमूल गोल्ड वाले, वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें भी काफ़ी अच्छी मात्रा में फ़ैट होता है। और बस इसे हमें चलाते हुए तब तक कुक करना है जब तक ये दूध बिल्कुल आधा ना हो जाए। तो यहाँ पे पकाते हुए आप देख रहे हैं पंद्रह से बीस मिनट हो गया है और दूध कितने अच्छे से पक गया है, बिल्कुल आधा हो गया है, लेकिन अभी भी इसे हमें थोड़ा सा और पकाना है। तो यहाँ पे पंद्रह से बीस मिनट हो गया है और ये देखिए दूध कितने अच्छे से गाढ़ा हो गया है। थोड़ा टाइम ज़रूर लगता है लेकिन बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो चलिए अब इसमें हम डालते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी। अब यहाँ पे मैं चीनी का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप आप मिश्री पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और फिर इसमें हम डालते हैं थोड़ा सा इलायची पाउडर और इसे हम तब तक कुक करेंगे जब तक कि चीनी जो है पूरी तरीके से घुल ना जाए। तो इसे मैं बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बता रही हूँ, इसे आप पूरा ध्यान से देखेंगे ना तो बिल्कुल अच्छे से समझ में भी आएगा और बिल्कुल बाजार जैसे falooda बनेंगे। तो बस चीनी डालने के बाद इसे हम दो से तीन मिनट ही कुक करेंगे। और ये देखिए हमारा जो दूध है ना कुछ इस तरीके से होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए, बहुत पतला भी नहीं होना चाहिए, बिल्कुल मलाईदार ये दिख रहा है। तो इस समय हम फ्लेम को बंद करते हैं क्योंकि ये जो दूध है ना ठंडा होने के बाद और गाढ़ा हो जाएगा। falooda बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ये वाला जो चम्मच है ना इसी से मैं नाप कर लूँगी कॉर्नफ्लावर। तो बस इसी चम्मच से लगभग पूरा भर कर हम साढ़े तीन टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर डालेंगे और फिर इसमें हम डालते हैं पीसी हुई चीनी। तो लगभग दो टेबल स्पून हम चीनी डाल रहे हैं, या फिर आप स्वीटनेस के अकॉर्डिंग यहाँ पे चीनी ऐड कर सकते हैं। और फिर इसमें हम डालते हैं पानी। तो पानी यहाँ पे लगभग मैंने ढाई सौ एम एल पानी का इस्तेमाल किया है और पानी डालकर बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और देखिए मिक्स करने के बाद जो ये मिक्सचर है ना इसी तरीके से बिल्कुल पतला होना चाहिए, क्योंकि जब इसे हम कुक करते हैं ना तो ये काफ़ी गाढ़ा हो जाता है। और आगे मैं आपको बताऊंगी कि कस्टर्ड पाउडर से भी कैसे हम बनाएंगे falooda, तो इसे आप मिस नहीं कीजिएगा, ज़रूर देखिएगा, बहुत ही बढ़िया कलर आता है। तो चलिए अब इसे हमें कुक करना है। तो मैंने अभी यहाँ पे फ्लेम को ऑन नहीं किया है, पहले हम इस मिक्सचर को डाल देते हैं पैन में और अब हम फ्लेम को ऑन करते हैं और इसे हमें यहाँ पे कंटिन्यूअस चलाते हुए पकाना है, यहाँ पे चलाना बंद नहीं करना है। अभी आप यहाँ पे देख रहे हैं ना बहुत ही वाइट कलर का दिख रहा है, लेकिन जैसे ही कुक होता जाएगा ना बिल्कुल जेली जैसा बन जाएगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ना कुक करते हुए थोड़ी थोड़ी जेली दिख रही है, पूरी तरीके से नहीं घुला है, लेकिन कहीं कहीं आपको जेली जैसा टेक्सचर दिख रहा है। कंटिन्यूअस चलाते हुए इसे हम कुक करेंगे जब तक कि पूरा मिक्सचर जो है जेली जैसा ना बन जाए।
तो ये देखिए कुक करते हुए जो पूरा मिक्सचर है ना, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट जेली जैसा हो गया है। और इसी स्टेज पे अब हम फ्लेम को बंद कर देते हैं, इसे हमें ज़्यादा कुक नहीं करना होता है। जो कंसिस्टेंसी है कुछ इस तरीके से मीडियम थिक ही होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए, बहुत पतला भी नहीं होना चाहिए, ये बिल्कुल परफेक्ट है। अब चलिए इसके हम बनाते हैं falooda. तो मैंने यहाँ पे ये भुजिया बनाने वाला मोल्ड लिया है, जिसमें इस तरीके से सांचे आते हैं। तो ये बिल्कुल महीन भुजिया बनाने वाला सांचा जिसका मैं आज इस्तेमाल करूँगी। और अब इसमें हम तुरंत ही डालते हैं बना हुआ कॉर्नफ्लावर का मिक्सचर। बिल्कुल भी वेट नहीं करना है, ये काम बहुत ही जल्दी करना है, क्योंकि ठंडा होने पे ना कॉर्नफ्लावर सेट हो जाता है। तो इस तरीके से ये देखिए गर्मा गर्म कॉर्नफ्लावर के मिक्सचर को मैंने मोल्ड में ऊपर तक भर लिया है और पूरा मिक्सचर भरने के बाद इसे हम इस तरीके से कवर कर देते हैं। और अब इसके falooda बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है बिल्कुल ठंडा पानी, जिसमें मैंने बर्फ़ के टुकड़े भी रखे हैं। बस इसी ठंडे पानी में हम इस तरीके से falooda बनाएंगे। अभी तो मैंने यहाँ पे मशीन का इस्तेमाल किया है, जिससे कि बहुत ही आसानी से फटाफट से बन जाता है, लेकिन आगे मैं आपको दिखाती हूँ कि कैसे बगैर मशीन के बनाना है, वो भी बहुत ही आसान सा तरीका है। और ये देखिए यहाँ पे मैंने सभी falooda को बना लिया है और इसे हम 10 से 15 मिनट तक ऐसे ही पानी में छोड़ देते हैं, जिससे कि ये बहुत ही अच्छे से सेट हो जाएगा। तो 15 मिनट हो गया इसे पानी में छोड़ते हुए, ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो गया है। और ये देखिए falooda कितने अच्छे लग रहे हैं, एक एक लच्छा जो है ऐसा खिला खिला बना है। अब कस्टर्ड पाउडर से falooda बिल्कुल घर के सामान से कैसे बनाना है चलिए ये भी देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने कस्टर्ड पाउडर लिया है, साथ ही में हम इसमें चीनी डालते हैं और सेम उसी तरीके से पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो इसे घोलने के लिए आपको अलग से कोई बोल लेने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली पैन में भी ये काम हो सकता है। तो बिल्कुल अच्छे से मिक्स करने के बाद चलिए इसे भी हम कुक कर लेते हैं। और बस इसी पैन को हम गैस के ऊपर चढ़ाते हैं और इसे हम तब तक कुक करेंगे जब तक कि ये भी बिल्कुल जेली जैसा ना हो जाए। तो कॉर्नफ्लावर और कस्टर्ड पाउडर में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है, सिर्फ कस्टर्ड पाउडर में थोड़ा सा कलर और वनीला एसेंस एडेड होता है, जिससे कि इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो यहाँ पे ये देखिए जो मिक्सचर है कुक करते हुए बिल्कुल जेली जैसा हो गया और कितना बढ़िया येलो कलर आया है। तो इसे भी हम तुरंत ही डालते हैं मोल्ड में, बिल्कुल भी वेट नहीं करना है, गर्मा गर्म ही इसे मोल्ड में डालकर और इस तरीके से हम ठंडे पानी के ऊपर falooda बनाएंगे। ये देखिए कितना परफेक्ट हमारा ये वाला falooda भी बन रहा है और कितना बढ़िया सा कलर आया है। और इसी का इस्तेमाल करके आगे मैं आपको rabri falooda कैसे बनाना है ये भी दिखाऊंगी, बहुत ही मस्त लगता है। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तो इस falooda को भी सेट होते हुए 15 मिनट्स हो गया है ठंडे पानी में और ये देखिए कितने परफेक्टली खिले खिले बने हैं, कलर भी बहुत अच्छा लग रहा है। तो यहाँ पर ये तो मैंने मशीन से बना लिया बिल्कुल पतले falooda, लेकिन अगर आपको बगैर मशीन बनाना हो तो यहाँ पे मैंने ये लिया है पाइपिंग बैग, जिसका कि यूज़ मैं अक्सर केक्स बनाने में करती हूँ। तो बस देखिए उसी से मैं यहाँ पे falooda बना रही हूँ। तो जितने मोटे पतले falooda बनाने हैं उस हिसाब से आप कट करके इस तरीके से falooda बना सकते हैं। अगर आपके पास ये वाला पाइपिंग बैग नहीं है तो दूध वाला जो खाली पैकेट होता है ना उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और चलिए अब हम देखते हैं कि बॉटल से कैसे बनाते हैं falooda. तो यहाँ पे मैंने कॉर्नफ्लावर के मिक्सचर को भर लिया है बॉटल में और मैंने यहाँ पे बॉटल के ढक्कन के ऊपर इस तरीके से होल बना लिया है और बिल्कुल बॉटल को प्रेस करते हुए हम इस तरीके से falooda बना लेंगे। और जो लोग बेकिंग करते हैं उनके पास तो ग्रास नोजल होता ही है जिसमें बहुत सारे होल्स होते हैं।
तो बस उसका भी इस्तेमाल करके इस तरीके से आप falooda बना सकते हैं। तो पंद्रह मिनट हो गए ठंडे पानी में से छोड़ते हुए और ये देखिए इस falooda का भी कितना बढ़िया टेक्सचर आया है और घर के सामान से बहुत ही आसानी से आप इसे बना सकते हैं। तो चलिए इसे बनाते हैं दो अलग फ्लेवर के falooda sev. तो सबसे पहले हम मैंगो फ्लेवर बनाएंगे। तो लेते हैं सर्विंग ग्लास और इसमें हम डालते हैं rabadi और फिर इसमें हम डालते हैं सब्जा सीड्स, जिसे मैंने पानी में 10 मिनट के लिए भिगो दिया था। ये बिल्कुल अच्छे से फूल गई है। और फिर इसमें हम डालते हैं मैंगो प्यूरी। तो इस समय हम मैंगो फ्लेवर बना रहे हैं, इसलिए यहाँ पे मैंने मैंगो प्यूरी का यूज़ किया है। और फिर इसमें हम डालते हैं कटे हुए आम, थोड़ी सी टूटी फ्रूटी डालेंगे और फिर इसमें हम डालते हैं falooda. एक बार आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ऊपर से अब हम डालते हैं थोड़ा सा रोज़ सिरप, जिससे कि इसका फ्लेवर और भी अच्छा आएगा। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। तो येलो और वाइट इस तरीके से मिक्स करके आप ग्लास में अरेंज कर सकते हैं। फिर से ऊपर से हम डालते हैं थोड़ी सी rabadi और फिर हम डालते हैं मैंगो प्यूरी, थोड़े से falooda डालेंगे और लास्ट में इसमें हम डालते हैं थोड़ा सा मैंगो आइसक्रीम और थोड़े से टूटी फ्रूटी और कटे हुए पिस्ता से इसे हम गार्निश करके सर्व करेंगे। तो लग रहा है ना बहुत ही टेस्टी घर में बना हुआ मैंगो falooda. और चलिए अब हम रोज़ falooda कैसे बनाएं ये भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है रोज़ सिरप, जिसे हम डालते हैं ग्लास में। फिर इसमें हम डालते हैं falooda. तो यहाँ पे मैं वाइट वाला falooda इस्तेमाल कर रही हूँ। फिर इसके ऊपर से हम डालते हैं rabadi और साथ में मैंने यहाँ पे कटे हुए फ्रूट्स लिए हैं, जिसमें मैंने मैंगो, कीवी, एप्पल और ग्रेप्स लिए हैं। इसके चारों ओर सब्जा सीड डालते हैं। फिर से हम ऊपर से डालते हैं थोड़ा सा रोज़ सिरप और साथ में हम फिर से falooda डालेंगे। तो इसी तरीके से लेयर्स को रिपीट करके ग्लास में अरेंज करेंगे। ऊपर से हम डालते हैं थोड़ा सा rabadi और फिर लास्ट में इसमें हम डालते हैं वनीला आइसक्रीम, थोड़े से टूटी फ्रूटी और साथ में थोड़े से हम falooda और रोज़ सिरप और पिस्ता से गार्निश करके इसे सर्व कर सकते हैं। सिर्फ आपने घर में falooda बना लिया ना तो इसे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। कोई गेस्ट आए या फिर कोई इंटरेस्टिंग dessert खाने का मन हो रहा है ना तो ये वाली रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और कॉमेंट ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
इससे पहले मैंने तीन अलग अलग तरीके से मैंगो dessert भी बनाया था जो कि बहुत ही टेस्टी और बगैर चीनी के बना है। तो इसकी रेसिपी को आप यहाँ पे क्लिक करके ज़रूर देखिए।